हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। और आज देखिए हम लोग जा रहे हैं मामा जी के इधर माता पूजन में। तो मैं देखिए कैसे तैयार हो गई हूँ, मैं अपना पूरा लुक आपको दिखाती हूँ। और आज आपको भी माता पूजन में ले चलते हैं, तो बने रहिएगा मेरे साथ वीडियो के एंड तक। और मैं कैसी लग रही हूँ बताइएगा ज़रूर, ठीक है? तो मैं आपको पूरा लुक दिखाती हूँ। और सारे लोग तैयार हो गए हैं और घर की हालत देखिए बहुत ख़राब है, क्योंकि कहीं भी जाते हैं तो घर की हालत ज़रूर ख़राब हो जाती है। और बेबी ने देखिए क्या पहना है, लहंगा। मैं सभी का लुक आपको दिखाती हूँ अभी बैक कैमरे से।
तो ये देखिए बच्चे वगैरह तैयार हो करके आ रहे हैं। और आज हम लोगों को क्योंकि माता पूजन में जाना है, जैसा कि मैंने आपको बताया है। और माता पूजन जो है हमारे इधर मंडप से पहले होती है। 3 दिन की शादी होती है हमारे इधर। एक दिन माता पूजन, दूसरे दिन मंडप और तीसरे दिन बारात का कार्यक्रम होता है। तो हम लोग माता पूजन में मामा जी के इधर जा रहे हैं। और मामा जी जो हैं मेरे इधर पास में ही रहते हैं, थोड़ी दूर हैं बट हमारे घर से पास में ही हैं। तो हम लोग इसीलिए तैयार होके चारों पांचों वहाँ जा रहे हैं। और ये रोहित आया हुआ है हम लोगों को लेने के लिए। और देखिए बेटा जी अभी से डांस कर रहे हैं। और ये है मेरा पूरा लुक। और मुझे बताइएगा ज़रूर कि मैं कैसी लग रही हूँ, क्योंकि ये साड़ी मैंने एक बार और भी पहनी हुई थी, क्योंकि मैं ज़्यादा साड़ियाँ नहीं पहनती हूँ। और यही साड़ी मेरे पास रेड और मैरून में थी, तो मैंने बोला कि माता पूजन में यही अच्छी लगेगी, तो मैंने बोला यही पहन के चलते हैं। और मामा जी के घर आने के बाद में हम लोग निकल भी गए माता पूजन के लिए। तो देखिए कुछ मेहमान आ गए थे, मेरी मासी वगैरह। और ये जो पीछे जा रही हैं ये मेरी नानी है और ये मेरी छोटी वाली मामी है। और सभी को मैं बताऊंगी आप लोगों को कि कौन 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 है। और ये दुल्हन है, सुंदर लग रही है ना दुल्हन। और ये जो फ़ोटो खींच रही है ये भी मेरी मामा की बेटी है, दोनों बहनें हैं। और देखिए सभी लोग जा रहे हैं माता पूजने के लिए। तो माता पूजन के लिए थोड़ी दूर जाना पड़ता है हम लोगों को। और नाना जी वगैरह देखिए, मामा जी, भैया लोग सभी लोग जा रहे हैं। और आगे साउंड भी जा रहा है। तो देखिए हम लोग भी जा रहे हैं। और रियल गाने तो मैं आप लोगों को दिखा नहीं सकती हूँ क्योंकि कॉपीराइट आ जाएगा। और ये देखिए ये भी मेरे मामा की बेटी है, मतलब कुल मिला के मेरे मायके वाले ही हैं सारे लोग। और भाभी वगैरह भी हैं पीछे, और मेरी मासी भी है, और कई लोग हैं। मेरी मम्मी 6 बहनें हैं, बहुत बड़ा परिवार है हमारा। और देखिए अभी तो कुछ ही लोग आए हुए हैं, क्योंकि इतने दिन पहले से आना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि 11 और 13 तारीख की बहुत सारी शादियां हैं इसलिए। तो ये देखिए सभी लोग जा रहे हैं, तो हम लोग भी जा रहे हैं। और मायके की शादी में तो मज़ा ही बहुत आता है। और ये देखिए हम लोग आ गए मंदिर पे। तो ये जो मंदिर है भोपाल में ही है, और मामा जी के घर के पास से जो मंदिर पास में पड़ता है, तो वहीं पर जाते हैं माता पूजने के लिए। और कितनी भीड़ थी देखिए उस दिन, इतनी ज़्यादा शादियां थी उस दिन की कि बहुत ज़्यादा। तो ये देखिए पीपल का पेड़ यहाँ पर लगा हुआ है।
और ये बहुत पुराना दिख रहा है, मुझे पता नहीं है इसके बारे में। और ये मंदिर मैं आपको अंदर से दिखाती हूँ। तो ये देखिए कुछ प्रतिमाएं यहाँ पर लगी हुई हैं भगवान शिव शंकर और नंदी की। और बहुत बड़ा मंदिर है, बट कुछ कारणवश बंद है ये, बस पूजन की जगह जो है वो खुली हुई है, बाकी पूरा मंदिर बंद है। और कोरोना के टाइम में भी बहुत ज़्यादा भीड़ है। और ये देखिए यहाँ पर भगवान किसकी है ये प्रतिमा, आप देख करके बताइएगा कि किसकी है ये। और ये देखिए राधा कृष्ण की प्रतिमा बनी हुई है और बहुत ही सुंदर लग रहा था मंदिर, बहुत अच्छा, क्योंकि भीड़ भाड़ बहुत ज़्यादा थी ना, तो मैंने सोचा कि आपको भी दर्शन करा देते हैं। और ये देखिए कितनी प्यारी मूर्ति है, बहुत अच्छा लगता है मंदिरों में आकर के। और आज बहुत ज़्यादा भीड़ थी। और ये देखिए पूड़ियाँ हमारे इधर ऐसे चढ़ाते हैं जब शादियों में, खूंट बोलते हैं हमारे इधर इनको। जब जाते हैं तो सभी लोग एक एक दो दो खूंट रखते हैं वहाँ पर, और पूजन होती है विधि विधान से, जो भी जैसे भी पुराने लोग जिसके घर में करते चले आते हैं वैसे। और ये देखिए अंदर से कुछ इस तरीके का है मंदिर। और देखिए इस तरीके से पूजा हो रही है। और ये है सबसे पुरानी प्रतिमा, जो पहले इतना ही बड़ा था मंदिर, अब बढ़ गया है। और चलिए डांस करते हैं। तो ये हो रहा है हमारे घर का डांस, तो आप लोग भी इंजॉय कीजिए। तो देखिए आते हुए तो शांति से आते हैं, लेकिन जाते हुए सभी लोग डांस करते हुए जाते हैं। तो चलिए आपको दिखाते हैं पूरा डांस।
तो हम लोग आ गए हैं घर और देखिए मेरी बहनें दोनों कितनी खुश हैं। तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि मेरा न्यू वीडियो जो है आपको सबसे पहले मिल पाए। और इसके बाद हमारे इधर हल्दी की रस्म होती है जो सेकंड पार्ट में मिलेगी, इसलिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। तो अभी के लिए बाय बाय।